हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान और beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये डिज़ाइन, ये पैटर्न बहुत ज़्यादा आसान है फ्रेंड्स। इसे आप बच्चों के, लेडीज़ के या जेंट्स के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो फोर के मल्टीपल से होंगे। चार फंदे, चार फंदे, चार फंदे ऐसे काउंट करते हुए जाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए तो ये पैटर्न अच्छे से सेट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, ये सिर्फ चार सिलाइयों का डिज़ाइन है, तो चलिए जल्दी से बनाते हैं।
सिलाई में मैंने फिफ्टीन, पंद्रह फंदे लिए हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा आसान डिज़ाइन है। तो पहले फंदे को हमने ऐसे स्किप कर लेना है। आप बनाते हो तो बना भी लीजिए, ठीक है। एस स्टिच का फंदा है। फिर एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे इस तरह से। धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे बनाए। अब फर्स्ट फंदा जो सीधा बनाया था ना, ये वाला, इसे ऊपर से उठाएंगे, गिरा देंगे, इन दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। तो यही चार फंदों का डिजाइन है, इसे ही पूरी सिलाई में बार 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 रिपीट करते जाना है। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, फिर फर्स्ट फंदे को दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। अब फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, ठीक है, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब इस तीसरे फंदे को उठाएंगे, इन दोनों के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। फिर से एक बार रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब इस तीसरे फंदे को, जो फर्स्ट फंदा है ना, ये वाला सीधा बनाया है, इन दोनों के ऊपर से गिरा देंगे। ऐसे करते हुए देखिए तीन डिजाइन हमने बना लिए। लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे, जिसमें से एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बनाएंगे। ऐसे करते हुए हमने फर्स्ट रो पूरी डिजाइन की बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो बनानी है उल्टी तरफ से। फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, ये दो फंदे उल्टे, ठीक है। फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की सेकंड रो भी पूरी हमने बनाकर कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है। डिज़ाइन की दो सिलाइयाँ बनाने के बाद अब तीसरी रो है जो सीधी तरफ से है। फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा अपनी तरफ, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, देखिए इस तरह से, और एक फंदा सीधा। अब इन्हीं चार फंदों को पूरी सिलाई में बार बार रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा।
फिर से रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, इस फंदे को सीधा बना लेंगे। फिर से धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये लास्ट का फंदा उल्टा और ये एक सीधा। ऐसे करते हुए देखिए डिजाइन की तीसरी सिलाई हम बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब चौथी सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ से। चौथी सिलाई भी सेम वैसे ही बनेगी, सीधे फंदों पर सीधे और उल्टों पर उल्टे। देखिए ये सीधा फंदा तो हमारा सीधा ही बनेगा, फिर धागा अपनी तरफ, अब ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे, फिर से धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे। इस जाली वाले फंदे को भी ऐसे उल्टा ही बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। लास्ट में ये एक फंदा सीधा और एक उल्टा। ऐसे करते हुए डिजाइन की फोर्थ रो हम पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। देखिए चौथी सिलाई बना ली। अब सीधी तरफ से हमने इसे फर्स्ट रो से इस डिज़ाइन को स्टार्ट करना है। ये इस तरह से हमारा डिज़ाइन बनता जाएगा। देखिए फर्स्ट रो एक बार फिर से बनाकर दिखाती हूँ। फर्स्ट फंदे को उतारिए, एक फंदा उल्टा बनाइए, धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब इस तीसरे फंदे को आपने ऊपर से गिरा देना है। देखिए कुछ इस तरह से ये डिज़ाइन बनता जाएगा। बहुत सुंदर डिज़ाइन बनता है फ्रेंड्स। एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब इस तीसरे फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे, धागा अपनी तरफ, फिर से एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब इस तीसरे फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे। अब एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। जैसे मैंने फर्स्ट रो आपको बनाकर दिखाई है, वैसे ही आपने one to fourth row repeat करते जाना है। रिपीट करने के बाद बहुत ही प्यारा डिजाइन बनकर रेडी हो जाएगा। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.